ये तस्वीरे फरिदवाद के सेक्टर 28 मेट्रो स्टेशन की हैं जहां पर प्लेटफॉर्म नमबर दो पर एक लड़की खुदखुशी करने की कोशिश करती हुई नजर आ रही है लड़की मेट्रो स्टेशन के ओपर किनारे पर बैठी हुई थी तब ही ऐसाइधन प्रकाश और सिपाही सरफराज ने मौके पर पहुँच कर लड़की का ध्यान बटाना शुरू कर दिया और लड़की से बात करते रहे दूसरी तरफ से सिपाही सरफराज छज्जे पर चड़कर लड़की के नजदीक पहुँचता है और उसको काबू में करता है CISF स्टाफ में करमचारियों की साहता से लड़की को सुरक्षित बचा लिया गया आप भी देखिए ये वीडियो लड़की से पूछताच में पता चला है कि वो दिल्ली की रहने वाली है और सेक्टर थाइस फरिदवाद में एक साइं एक्सपोर्ट कमपनी में नौकरी करती है जो रिजल्ट को लेकर मानसिक तनाव और डिप्रेशन में आ गई थी जिस कारण उसने ये कदम उठाया लेकिन अब पूरी तरीके से ठीक है लड़की को सरकुषल उसके परिजनों के हवाले कर दिया गया लेकिन कहीं ना कहीं इस तरीके की तस्वीरे समाज में सोचने पर मजबूर करती हैं हमारी युवापीडी की सोच जा रही है देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रही हमारे साथ और खान अगर आप वीजियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भुलिए वीजियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और अपने कमेंट्स जरू दीजिए